Hello friends, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे CISF constable recruitment 2023 के बारे में, जिसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी कर दी गई है। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो, ताकि आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो चलिए हम फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम CISF constable recruitment 2023 notification देखेंगे। तो हमारा डिपार्टमेंट, अगर हम डिपार्टमेंट नेम की बात करें तो केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी CISF की तरफ से वैकेंसी निकाली जाएगी। अगर हम पोस्ट नेम की बात करें तो हमारा पोस्ट नेम कांस्टेबल फायरमैन के लिए वैकेंसी निकाली जाएगी। अगर हम टोटल पोस्ट की बात करें तो टोटल पोस्ट हमारा ग्यारह हज़ार उनचास पदों के लिए भर्ती निकाली जाएगी। अगर हम सैलरी की बात करें तो हमारा सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर sixty nine thousand one hundred तक पर मंथ रखा जाएगा। अगर हम जॉब कैटेगरी की बात करें तो हमारा जॉब कैटेगरी गवर्नमेंट जॉब होने वाला है। अगर हम अप्लाई मोड की बात करें तो हमारा अप्लाई मोड ऑनलाइन मोड रखा जाएगा, यानी सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए ऑनलाइन ही आवेदन कर पाएंगे। अगर हम लोकेशन की बात करें तो हमारा job location all over India रखा जाएगा, यानी इंडिया के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम स्टार्टिंग डेट की बात करें तो हमारा स्टार्टिंग डेट अभी नहीं रखा गया है। क्लोजिंग डेट की बात करें तो क्लोजिंग डेट भी अभी हमारा नहीं रखा गया है। जैसे ही कोई इसकी नई अपडेट आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको अगले वीडियो में देने की कोशिश करूंगा। अगर हम CISF constable job post details की बात करें तो हमारा उत्तर प्रदेश के लिए 112 वैकेंसी रखी गई है। अगर हम उत्तराखंड की बात करें तो उत्तराखंड के लिए तीन पद रखा गया है। अगर हम राजस्थान की बात करें तो राजस्थान के लिए थर्टी नाइन पद, बिहार की बात करें तो बिहार के लिए 123 पद रखा गया है। चंडीगढ़ की बात करें तो चंडीगढ़ के लिए एक वैकेंसी रखी गई है। दिल्ली की बात करें तो दिल्ली के लिए 10 वैकेंसी रखी गई है। अगर हम हरियाणा की बात करें तो हरियाणा के लिए 14 वैकेंसी रखी गई है। छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ के लिए 40 वैकेंसी रखी गई है। अगर हम मध्य प्रदेश की बात करें तो मध्य प्रदेश के लिए 50 वैकेंसी रखी गई है। अगर हम झारखंड की बात करें तो झारखंड के लिए 87 वैकेंसी, पंजाब के लिए बात करें तो पंजाब के लिए सोलह वैकेंसी, गुजरात की बात करें तो गुजरात के लिए चौंतीस वैकेंसी, गोवा की अगर हम बात करें तो गोवा के लिए एक वैकेंसी, हिमाचल प्रदेश की अगर हम बात करें तो हिमाचल प्रदेश के लिए चार वैकेंसी, अगर हम जम्मू कश्मीर की बात करें तो जम्मू कश्मीर के लिए इकतालीस वैकेंसी, कर्नाटका की बात करें तो कर्नाटका के लिए चौंतीस वैकेंसी रखी जाएगी। केरल के लिए चालीस वैकेंसी, लद्दाख के लिए एक वैकेंसी, महाराष्ट्र के लिए सत्तर वैकेंसी, मणिपुर के लिए ग्यारह वैकेंसी, मेघालय के लिए तेरह पद, मिजोरम के लिए पाँच पद, नागालैंड के लिए सात पद रखा गया है। उड़ीसा के लिए अंठावन वैकेंसी, पांडिचेरी के लिए एक वैकेंसी, तमिलनाडु के लिए इकतालीस वैकेंसी, तेलंगाना के लिए तीस वैकेंसी, त्रिपुरा के लिए पंद्रह वैकेंसी, पश्चिम बंगाल के लिए चौवन वैकेंसी, आंध्र प्रदेश के लिए सेवेंटी नाइन वैकेंसी, असम के लिए एक सौ तीन वैकेंसी, अरुणाचल प्रदेश के लिए नौ वैकेंसी रखी गई है। अगर हम CISF constable recruitment 2023 salary details की अगर हम बात करें तो हमारा सैलरी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये से लेकर sixty nine thousand one hundred per month रखा गया है। अगर हम CISF new recruitment 2023 qualification की बात करें तो हमारा क्वालिफिकेशन दसवीं बारहवीं के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे, यानी आप दसवीं या बारहवीं पास है तो ही आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम CISF constable recruitment age limit and eligibility criteria की अगर हम बात करें तो हमारा एज लिमिट 18 साल से लेकर 23 साल तक होना चाहिए, यानी 18 साल से लेकर 23 साल के सभी कैंडिडेट इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर हम इम्पोर्टेंट डेट की बात करें तो आवेदन की प्रारंभिक तिथि यानी प्रारंभिक तिथि यानी ऑनलाइन फॉर्म डेट अभी नहीं दिया गया है। अगर हम लास्ट डेट की बात करें तो लास्ट डेट भी नहीं दिया गया है। जैसे ही इसकी कोई नई जानकारी निकल कर आती है तो मैं इसकी जानकारी आपको नेक्स्ट वीडियो में देने की कोशिश करूँ। अगर हम एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो हमारा एप्लीकेशन फ़ीस अन्य सामान्य वर्ग की अगर हम बात करें तो सौ रुपये रखा गया है। अन्य पिछड़ा वर्ग की अगर हम बात करें तो सौ रुपये रखा गया है। जाति अनु जनजाति के लिए अगर हम बात करें तो कोई भी फीस नहीं रखी गई है, यानी S C S T candidate के लिए कोई भी फीस नहीं रखा गया है। अगर हम अगर आप भी इस फॉर्म के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो मैं इसका लिंक आपको Description में प्रोवाइड करा दूंगा, जहां जाकर आप इस फॉर्म के लिए आवेदन कर पाएंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।